इस्टी की कुछ ऐसी खतरनाग वेपन्स जिसके आगे खड़ा होना मतलब मौट को उलावा देने जैसा होगा नमबर वन चकरम ये एक बेह धारदार अथियारे जिसे लडाई में काफी तेज फेका जाता था अगर इसे चलाने वाला माहिर है तो ये दुश्मनों के लिए किसी मौट से कम नहीं होता था इसका यूज करने वाले सैनिक हमेशा दो चकर अपने पास रखते थे फेकने के साथ साथ इसका यूज आमने सामने के लडाई में भी यूज किया जाता था बागनक, बागनक का मतलब बाग के नाकोनों से है इसकी बनावट किसी बाग के नाकों जैसी होती है ये वही अथियार जिससे सिवाज्य महराजने अफसनel खान को मारा था ये साथियार की खासियत ये थी कि इससे आसाने से चिपाया जा सकता था और ज़योत परने बाचारक से हमला कर सकते थे नमबर थ्री, पुरूमी ये एक बेहद अजीव हथियार था इसके ब्लेड बेहद तेज और लचेले होते थे जो लगी से चलाने में एक्सपर्ट होते थे वो ही इसका इस्तिमाल करते थे क्योंकि इसको चलाने में जरासी भी गलती की तो आप खुद को ही चोट पहुचा लेंगे इस हथियार में पूरे 32 ब्लेड एक साथ जुड़े होते थे नमबर फूर, हलादी तीन ब्लेड बलाईया हलादी राजबुतों में यूद के हथियार से जादा एक स्टेटिस सेंबल के तोर पर इस्तिमाल होता था हाला कि कुशल लड़ा को इसका इस्तिमाल आज भी गहातक हथियार के रूप में कर सकते हैं